लोगडाउन के चलते जम्मो कश्मीर के हजारो चात्र और मजदूर ताजनगरी आगरा में फंसे हुए थे आगरा और आसपास के जिलों में काफी संख्या में जम्मो कश्मीर के श्रमिक काम करते हैं काफी संख्या में श्रमिक आगरा के शीत ग्रहों और खंदौलिक शेत्रों के खेतों में आलू खुदाई के कार्रे में लगे थे इसके अलावा काफी यूबा यहां के विभन शिक्षन संस्थानों में पड़ रही है अचानक लोगडाउन होने से सब कुछ बंध हो जाने पर ये बोरी तरह से फंस गए थे जने प्रदेश सरकार के राज्यमंत्री चौधरी उद्यभान सिंग के प्रियासों से जम्मु कश्मीर भेज जा रहा है आगरा से पहला जथा जम्मु कश्मीर के लिए रवाना हो गया अब आप कहा जा रहे हैं हम लोग जम्मु कश्मीर जा रहे हैं इसकी सासर ने वरस्ता की थी आपने अपकरिया था दरसल आगरा के खनौलिक शेतर के शीत गरह संचालकों ने राज्यमंत्री चौधरी उद्यभान सिंग के समक्ष ये समस्या उठाई थी उन्होंने बताया था कि यहां ठहरे हुए श्रमिक परिशान है इस पर राज्यमंत्री चौधरी उद्यभान सिंग ने जिला उधंपूर के रामनगर विधानसबाक शेतर के नीवर्तमान विधायक रणवीर सिंग पठानिया से संपर्क करके उन्हें बताया कि आगरा में फसे हुए जम्मु कश्मीर के लोगों के स्थिती खराब है और उ पासों का इंतजाम करके उन्हें वहां भेज दिया गया अन्नेक शेतरों से भी जम्मु कश्मीर के लोगों को उनके घरों में भेजा गया गुदंपुर लोगसवा के अंतरगत जम्मु कश्मीर में विधान सवा है रामगर्ड वहां से विधायक रहे हारेस पठानिया साथ उन्होंने आज से मुसे लगभद 20 दिन पहले कहा था कि उनके विधान सवा के और लोगसवा के हजारों की सिंख्या में यहां मजदूर आ कर रहे हैं और इस लोगडाउन के अंतरगत वे अपने घर पर अपने नगर जाना चाहते हैं उन्होंने एक सूची बेली जिसमें उनका मोवाइल अंबर था सब को संक्रम करके एकत्रित करके सबसे बातचीत की गई और बातचीत करने के बाद उनके आधार कारणों को एकत् अपने सरकार ने गहराई और गंभीरता से संग्यान लिया और उनको उनके घंतब्य स्थान तक पहुचा ने किया सार्थर प्रयास किया मैं जहां सरकार को साधवाद देना चाहता हूं धन्यवाद देना चाहता हूं वहीं मज़दूरों को भी धन्यवाद दुगा के वे ध जम्मु कश्मीर के प्रमुक सचीव और नोडल अधिकारी शालीन कापरा ने आगरा में फंसे प्रवासी कश्मीरियों को भेजने के लिए जम्मु कश्मीर और उत्रप्रदेश सरकार के बीच सहमती बन गए जम्मु कश्मीर के प्रवासियों का पहला जथा रवाना हुआ तो उसमें शामल लोग, राज्यमंत्री, थान्यपर शासन और सहयोग करने वाले अन्य लोगों का आभार व्यक्त कर रहे थे पंजाब केसरी टीवी के लिए आगरा से ब्रिजभूशन की रिपोर्ट